नमस्कार, मैं danish anzar और आप देख रहे हैं पीआरबी ग्रामीण विधानसभा गोरखपुर में मौजूद है और यहाँ पे जो तमाम लोग हैं जो स्थानीय, उनसे बातचीत करेंगे कि क्या माहौल बन रहा है। एक तरफ amit shah जो है कैराना से चुनावी प्रचार कर रहे हैं, पर्चा तक बांट रहे हैं और दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी का जो वर्चुअल रैली है वो भी लगातार जारी है। तमाम लोग हैं, इनसे बातचीत करेंगे कैसे देख रहे हैं पूरे पाँच साल योगी जी के कैसे रहे और जिस तरीके से amit shah कैराना से प्रचार शुरू कर दिए, क्या प्रभाव हिंदुत्व पे पड़ेगा, हिंदुओं पे पड़ेगा इस बार?
पूरे पाँच साल योगी जी को जो मौका मिला था उसको उन्होंने फालतू के कार्यों में गंवा दिया।
मुख्यमंत्री यहाँ से थे तो यहाँ का कुछ नहीं हुआ, कैसी बात कर रहे हैं आप?
मुख्यमंत्री यहाँ के थे, यहाँ के लोगों को अपेक्षा भी थी। बहुत दिनों के बाद गोरखपुर को मुख्यमंत्री मिला था, सबको लग रहा था कि गोरखपुर में भी विकास की गंगा बहेगी, लेकिन विकास की गंगा क्या, विकास का कोई नाला भी नहीं बहा यहाँ पर।
क्या कहेंगे, और भी लोगों से बात करेंगे जो कैराना से amit shah पर्चा बांट रहे हैं, कैराना से शुरू किए, कहीं हिंदू मुसलमान कहीं ना कहीं शुरू, कैसे देख रहे हैं, कोई हिंदुत्व पे कुछ प्रभाव पड़ेगा, हिंदुओं पे कहा जा रहा है अच्छा खासा प्रभाव पड़ जाएगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी शुरुआती दौर से केवल हिंदू मुसलमान करना चाहती है, पूरी तरीके से है। अगर भारतीय जनता पार्टी ने इतना विकास किया है तो क्यों नहीं रोजगार पे बात करते हैं? आज किसानों के खेतों को बाबा yogi adityanath के गाय और भैंसे चढ़ जा रहे हैं, उस पर बात क्यों नहीं करते? खाद के बोरों में खाद कम हो गया, खाद की कीमत बढ़ गए, आज सड़क कहीं नहीं बना, गड्ढा कहीं नहीं मुक्त हो पाया, कोई रोजगार नहीं मिल पाया, छात्र परेशान, नौजवान परेशान, महिलाओं की सुरक्षा पे सवाल कैराना में बांटे। मैं कहता हूँ मोदी, नरेंद्र मोदी इस देश के प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश के गली गली और घर घर दौड़ ले, मेड़ मेड़ चल ले, तब भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बचने वाली।
कैराना से शुरू करने का क्या मकसद रहा होगा, क्या
कोई मकसद नहीं है। ये लोग इस देश को हिंदू मुसलमान बांटना चाहते हैं।
जवाब देंगे। चलिए और भी लोग हैं उनसे जानते हैं क्या लग रहा है, परिवर्तन होगा या योगी जी वापसी कर रहे हैं?
यहाँ से निश्चित परिवर्तन होगा और सारी जनता मन बना चुकी है कि यहाँ से भाजपा को भगाना है।
क्यों भगा रहे हैं?
जब भाजपा भागेगी तो कोरोना अपने आप भग जाएगा।
क्या गोरखपुर में परिवर्तन हो पाएगा?
भारी परिवर्तन है। ए, ये इसी गोरखपुर की जनता ने एक बार मुख्यमंत्री को हरा के इतिहास लिखा था, वो इतिहास दोबारा दोहराया जाएगा। दस मार्च का नतीजा देखिएगा, yogi adityanath के जम, पैर के नीचे से जमीन खसकने वाली है, ये समझ लीजिए।
ये इतना आत्मविश्वास से लबरेज कैसे हैं आप, समझ में नहीं आ रहा है।
पच्चीस साल से सांसद yogi adityanath, पच्चीस साल से विधायक भाजपा का, सुनिए ना बता रहा हूँ, मेयर विधायक का, लोग मंदिर के नाम पे दे देते, चलो भाई एक महात्मा काम करेंगे, काम करेंगे मंदिर के नाम पे।
आपने ही तो बनाया।
पच्चीसों साल से सांसद विधायक मेयर इनका, लेकिन गोरखपुर शहर, गोरखपुर शहर को जल जमाव से मुक्त नहीं करा पाए। लोगों के मकानों को तोड़वा के yogi adityanath जी ने अपने आने जाने का सड़क बनवाने का काम किया। पूरी तरीके से गोरखपुर की जनता, गोरखपुर के जनमानस ये तय करके बैठी है कि इस बार करारा जवाब देंगे।
किस मुद्दे के तहत वोट करेगी जनता?
देखिए, जो मुद्दा है इस वक्त इस वक्त जनता के बीच में जो मुद्दे हैं वो तो पहले बेरोज़गारी और सबसे बड़ी जो मुद्दा है वो महंगाई का मुद्दा है। और देखिए, इन लोगों को तो वास्तव में सत्ता में होना नहीं चाहिए था, जनता ने चुनकर इन लोगों को गलती किया। ठीक है, जो उम्मीदें थी yogi adityanath जी से कि महात्मा है, संत हैं और आ, किसी प्रकार का कोई लोभ लालच नहीं होगा, लेकिन वास्तव में लोगों को केवल सत्ता का लालच है और जनता को सिर्फ और सिर्फ हिंदू मुसलमान और राष्ट्रवाद के नाम पर ये लोग बेवकूफ़ बनाकर सत्ता में आना चाहते हैं।
तो राष्ट्रवाद की बात अगर करते हैं तो ये गलत क्या है इसमें?
देखिए, इसमें ऐसा है कि राष्ट्रवाद की बात वो लोग करें जिन लोगों के बाप दादा, जिन लोगों ने अपना खून बहाया हो, अंग्रेजों को एक कंकड़ जो जिन लोगों ने नहीं मारा वो आज सबसे बड़े राष्ट्रवादी होने का दावा करते हैं।
bjp आरएसएस का कोई योगदान नहीं कह रहे आप,
कोई योगदान नहीं है। जो गोडसे की मूर्ति, गोडसे की राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, जो पूरा वर्ल्ड जिसको मानता है, उसकी मूर्ति को बनाकर ये लोग पूजा करते हैं और आज तक कभी तिरंगा अपने कार्यालय पर, आरएसएस के कार्यालय पर नहीं फहराया गया। ये लोग राष्ट्रवादी होने का दावा कैसे करते हैं? ये लोग तो राष्ट्रवाद के नाम पर केवल पब्लिक को चूतिया बना रहे हैं, केवल मूर्ख बना रहे हैं। और हमारी जनता, चूंकि हमारे इंडिया की जनता बहुत भोली भाली है, इसी वजह से मुगलों ने यहाँ राज किया, इसी वजह से अंग्रेजों ने राज किया और अंग्रेजों के बाद से ये लोग राज कर रहे हैं। जिस तरह से अंग्रेजों भारत छोड़ो का आंदोलन हुआ था, उसी तरह से भाजपा भारत छोड़ो का आंदोलन देश में चल रहा है और ये दस तारीख को एकदम कंफर्म हो जाएगा कि इनको मतलब ये शायद इनकी राजनीति खत्म हो जाए।
मतलब क्या आप जनता राष्ट्रवाद हिंदुत्व इस पे नहीं आने वाली है, जाग चुकी है जनता।
ये देखिए, जनता ऑलरेडी जागरूक हो चुकी है, जनता राष्ट्रवादी है, जनता हिंदू मुसलमान के नाम पर बंटना नहीं चाहती है। ठीक है, जनता को विकास चाहिए, जनता को रोजगार चाहिए, जनता को आराम आ, आ, आसान जीवन शैली चाहिए, एक एक जो है जिसको बोला स्टैंडर्ड लाइफ जो चाहिए वो वो चाहिए। वो एक पढ़ा लिखा नौजवान, जो नौजवानों का नेता है Akhilesh Yadav ji, the magnetic leader, ठीक, मैजिकल मैग्नेटिक लीडर हैं और युवाओं का नेतृत्व, युवाओं ने उनको अपना नेतृत्व मान चुक मान लिया।
क्या राम मंदिर का कुछ फायदा पहुंचेगा bjp को इस बार?
जहाँ तक मंदिर का सवाल है, वह उच्चतम न्यायालय के आदेश पर बन रहा है और हिंदुत्व के नाम पर राजनीति की रोटी सेकने वाली भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता राम के नाम पर भी ठगबाजी कर रहे हैं।
नारे नारे तो लग रहे हैं ना कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे।
उनकी हैसियत राम को लाने की है, जो पूरे देश को, पूरी दुनिया को चलाते हैं और ये माना जाता है कि राम पूरी दुनिया के संचालक हैं। अब उनको भारतीय जनता पार्टी को लोग लाने की हैसियत में हो गए। ये उनका मंदिर उच्चतम न्यायालय के आदेश पर बन रहा है और संपूर्ण भारत का हिंदू मुसलमान सबकी सहमति से बन रहा है। उसमें भाजपा का कोई योगदान नहीं। हाँ, भाजपा ये काम जरूर कर रही है, उसमें घोटाला कर रही है, मंदिर के निर्माण में, उनके जमीनों के खरीद में घोटाला कर रही है।
क्या लग रहा है इस बार?
कुछ नहीं लग रहा है, अखिलेश की गाड़ी निकल रही है।
अखिलेश, योगी जी?
हाँ, योगी जी जइहें घास छीले।
योगी नहीं आ रहे हैं क्या? आक्रोश है बहुत। और भी लोग हैं, क्या लग रहा है इस बार क्या होगा? आगे आइए थोड़ा आगे।
इस बार अखिलेश यादव आ रहे हैं भाई।
क्यों आ रहे हैं अखिलेश यादव, क्यों आ रहे हैं,
हाँ, वो उनकी पिछली कार्यकाल हम लोगों को बहुत पसंदीदा लगा है।
क्या कह रहे थे बताएं।
जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़े वर्ग के लोगों का, चाहे कुर्मी, कोहार, लोहार, बढ़ई, बेलदार, कहार कश्यप कोई भी हो, मल्लाह हो, यादव हो, सारे जातियों का सबसे ज़्यादा किसी ने आरक्षण का नुकसान करने का काम किया तो yogi adityanath और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने करने का काम किया। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कुछ जाति विशेष के लोगों का काम करने में ज़्यादा माहिर है। आरोप सपा पे लगा रहे थे कि ये जातिवादी, लेकिन सबसे ज़्यादा जातिवादी कोई काम किया तो भारतीय जनता पार्टी।
पिछड़े समाज की हित की बात तो करते हैं,
भारतीय जनता पार्टी पिछड़े पिछड़ा बोल के पिछड़ों ने वोट दे दिया, अब पिछड़े को मुख्यमंत्री नहीं बनाया, बनाया गढ़वाल के रहने वाले का, उत्तराखंड के रहने वालों को बना दिया ना। किस जाति के थे आप जानते हैं ना, और पिछड़े के नेता को स्टूल पे बैठा दिया, सोफा भी नहीं मिला। तो आप ये बात जानते हैं कि नहीं जानते हैं?
जात से क्या लेना था, अगर काम कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं तो उसमें दिक्कत है।
आप ये बताएं, सेवा हो ही नहीं ना रहा है। जो डॉक्टर अंबेडकर ने जो आरक्षण दिया था, जो भारतीय संविधान में हमको हक और अधिकार दिया था, उस आरक्षण की बात होनी चाहिए ना, उस संविधान की बात होनी चाहिए ना। लेकिन आरक्षण लागू क्यों नहीं करते ये लोग? सर्वाधिक नुकसान इन्होंने करने का काम किया। अब ये जनता इनको जवाब देने जा रही है।
क्या लग रहा है अखिलेश जो वादे कर रहे हैं क्या खरे उतर पाएंगे? लग रहा है
वादे पूरे नहीं हुए। लाखों युवाओं को लैपटॉप देने का किसी ने काम किया तो अखिलेश यादव जी ने दिया, चाहे मड़ई में रहने वाला हो, चाहे मकान में रहने वाला हो। हजारों महिलाओं को, लाखों महिलाओं को, करोड़ों महिलाओं को समाजवादी पेंशन देने का काम किया तो जाति देख के नहीं पूछे थे अखिलेश यादव कि अम्मा तू कौन जाति के हो, तू कौन जाति का। और आपको बता दूं, 108 नंबर एम्बुलेंस, समाजवादी एम्बुलेंस, अगर कहीं गाँव गरीब किसान महिलाओं के हुआ पशुओं का दर्द होता था तो वो एम्बुलेंस ये नहीं पूछती थी अम्मा तू कौन जाति के हो, चाची आप किस बिरादरी के हैं, किस जाति के हैं। जिसको दर्द होता था वो एम्बुलेंस आता था और उसको हॉस्पिटल ले जाने का काम करता था। जब छात्रवृत्ति मिलती थी तो जाति देख के नहीं मिलती थी, जब लोगों को नौकरियां मिली तो जाति देख के नहीं मिला। ये तो भारतीय जनता पार्टी वाले लोग हैं जो एक जाति की काम करते हैं। ये bjp और yogi adityanath की सरकार है जो केवल एक जाति, थाना आप गिन लीजिए, सारे थानों केवल एक जाति के लोग हैं।
ठीक है, जनता तो आशीर्वाद उनको ही दे रही है, वही सत्ता में आ रहे हैं, प्रदेश में भी है, देश में भी है।
आप कह रहे हैं ना, आप, आप ये कह रहे हैं ना, जनता के बीच आप खड़े हैं, पूछवा लीजिए, ये लोग बता दें सबसे ज्यादा अखिलेश यादव के चाहने वाले लोग हैं, समाजवादी पार्टी को वोट देने वाले लोग हैं और सरकार अखिलेश यादव जी की आने वाली है। कौन ऐसा नेता है जो 300 यूनिट बिजली फ्री दे दे? कौन ऐसा है जो 1500 रुपया?
चुनावी दावे वादे तो चलते रहते हैं चुनाव के समय में।
भाजपा का घोषणा पत्र आपने पढ़ा है क्या? पढ़ा है आपने? पूरी रात पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे भारत में ऐसा कोई नेता नहीं होगा जिसके लिए पूरी रात जनता सड़कों पे खड़ी रहे। लेकिन अखिलेश यादव एक नेता है जिनके लिए सड़कों पे लोग आधी रात तक खड़े रहे, भोर तक लोग खड़े रहे। उस अखिलेश यादव का काम बोलता है, वो सड़क बोलता है। उन्होंने ऐसा एक्सप्रेसवे बनवाने का काम किया जहाँ सुखोई विमान उतारने का काम हुआ। ये भाजपा की तरह नहीं, आज भी सड़क बन के नहीं तैयार हो,
bjp तो वही विमान उतार रही, जंगी जहाज चल रहा था, आप नहीं देखे पूर्वांचल एक्सप्रेस में?
कोई जहाज नहीं उड़ा। पूर्वांचल का पूरा सड़क टूट गया।
कैसे चुनाव को देख रहे हैं, परिवर्तन या फिर योगी जी?
नहीं, एकदम अखिलेश आ रहे हैं, अखिलेश आएंगे।
अखिलेश आ रहे हैं, क्या लग रहा है इस बार?
हमें तो यह बुझाता कि बाबा फेरो वही हैं।
बाबा ही हैं।
हाँ, ऊ खी ऊ आजू ले बापू का कैले हैं, मायावती का कैली हैं,
योगी जी क्या किया आपके गोरखपुर गो, गोरखपुर
कल्याण सिंह का कैले रहे, योगी जी बहुत क दिहल हैं। सौ रुपया पेट्रोल महंगा गइल तो ऐसे मतलब का होला। आ घर घर जनवा सब बरहो मास खाता ले पशु कबे दौड़त हवा, कौनो टेंशन नहीं बा।
महंगाई से दिक्कत नहीं है आपको? बात करते क्या लग रहा है, क्या माहौल बन रहा है इस बार?
माहौल तो पूरा प्रदेश जान रहा है क्या है, सभी लोग परेशान हैं महंगाई से।
महंगाई से
सबसे बड़ी मतलब दिक्कत जनता को महंगाई की है। आप बताइए, जो कड़ुआ तेल सत्तर रुपये बिकता था, जनता दो सौ रुपये में खरीद रही है। जो गैस सिलेंडर चार सौ उन्नीस रुपये का था, वो आज एक हज़ार रुपये घर पहुंचा के ग्यारह ग्यारह सौ रुपये ले लिया जा रहा है। और ये डेढ़ डेढ़ सौ का राशन दे के
नहीं, राष्ट्रवादी को कह रहा है फर्क नहीं पड़ता है महंगाई कितना हो जाए, योगी मोदी जरूरी है।
राष्ट्रवादी के कहने से हम लोग सर्टिफिकेट लेने की जरूरत है। राष्ट्रवादी सभी लोग हैं यहाँ, जितने लोग हैं सब लोग राष्ट्रवादी हैं।
गोरखपुर में जब जब yogi adityanath जी आते हैं तो एक हत्या या एक बलात्कार जरूर हो जाता है। पूरे पाँच साल तक यही चलता रहा। कल गोरखपुर की दीवानी कचहरी में जिस तरह से खुलेआम गुंडई का नग्न प्रदर्शन हुआ, और ऐसी घटनाएं आम हो गई हैं, जिनको वो कहते हैं कि गुंडा मुक्त हो गया उत्तर प्रदेश, उन्होंने जाति के आधार पर निर्दोष लोगों का उत्पीड़न किया और अपने गुंडों को सरकारी लाइसेंस दे दिया। उनके गुंडे खुलेआम सरकारी संरक्षण में गुंडे।
तो जो बुलडोजर चल रहा है किस पे चल रहा है?
बुलडोजर गरीबों पर चल रहा है, निरीह लोगों पर चल रहा है। बारह कक्षा बारह में पढ़ने वाले नौजवान पर चल गया, पुष्पेंद्र यादव पर चल गया। और जो ए, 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 एक लाइन से धनंजय सिंह को देखा आपने किस तरह से क्रिकेट खेल रहे थे, जिस तरह से आपने देखा और भी जो माफिया हैं चंदौली और banaras के इलाके के करीब डेढ़ सौ लोग हैं, डेढ़ सौ अपराधी सरकारी संरक्षण में खुलेआम नग्न तांडव कर रहे हैं।
चलिए ठीक, चलिए, तो यहाँ ग्रामीण विधानसभा के जो तमाम लोग थे उनसे हमने बातचीत की, सबने अपनी अपनी राय बड़ी बेबाकी से रखी। तो माहौल यहाँ का क्या है आज आपको पता चल गया होगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियोज़ में, बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।